Hello everyone, welcome to Profound Education. आज की इस वीडियो में हम differential calculus का जो अभी तक हम application of derivatives कर रहे थे उसका एग्जाम्पल नंबर फाइव आज हम देखने वाले हैं। सो एग्जाम्पल नंबर फाइव से ही स्टार्ट करते हैं सीधा वीडियो को। तो क्वेश्चन यहाँ पर आपको गिवन है, a ladder thirteen metre long leans against a house. एक लेडर है, एक इस अकॉर्डिंग मैंने इसको लीन किया हुआ है। यहाँ पर देखेंगे अगर आप पिक्चर में तो ये एक हाउस है जिसकी दीवार है, ये वर्टिकल दीवार यहाँ पर मैंने बनाई हुई है एक हाउस की, और इसी में ही एक सीढ़ियां मैंने यहाँ पर डाली हुई है इस अकॉर्डिंग। तो ये इस तरीके, तरीके से सीढ़ियां लगाई गई हैं इस घर के दीवार पर। The foot of the ladder is pulled along the ground away from the wall. तो यही चीज यहाँ पर दिखाई हुई है कि वो इससे आगे की ओर निकली हुई है, जो सीट, जो इसका फुट है, लेडर का जो फुट है वो इसके इस तरफ को निकला हुआ है। तो यहाँ पर ये लाइन, ये स्टेटमेंट अभी यही कह रही है। इसके बाद यहाँ पर इसने आपको बताया है कि the foot of the ladder is pulled along the ground away from the wall at the rate of 1.5 metre per second. मतलब इसको इस तरीके से खींचा गया है कि वो 1 पॉइंट मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से खिंचा है। मतलब जो यहाँ पर खिंचाव हुआ है इस लेडर में, जो ये चीज यहाँ पर ऐसे थी तो ये लीन्स ऐसे हो रखी थी इस हाउस की वॉल पर, तो इस जब हमने इसको खींचा तो ये कुछ इस तरीके से हो गई। तो अभी मैं उसकी बात नहीं कर रही हूं, अभी जो खींचने की रफ्तार है वो आपको बताया है कि वो 1.5 मीटर पर सेकंड से ये चेंज हुआ है। अब इसके बाद यहां पर आपको गिवन, गिवन पार्ट ये है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो 13 मीटर लॉन्ग, मतलब कि इतनी लंबाई इसकी है, तो हमें सीढ़ियों की लंबाई हमने यहाँ लिख ली 13 मीटर लॉन्ग। एंड इसके बाद how fast is the angle alpha between the ladder and the ground is changing, कि कितनी तेजी से जो ये अल्फा एंगल है लेडर और ग्राउंड के बीच में, अगर आप देखेंगे तो ये ग्राउंड है, इसी ग्राउंड पर ही ये टिका हुआ है, तो इन दोनों के बीच में जो एंगल अल्फा है वो कितनी तेजी से चेंज हुआ जब when the foot of the ladder is 12 meter away from the wall, या sorry 12 meter away from the house, कि जो ये कितनी तेजी से चेंज हुआ होगा ये अल्फा। मान लीजिए एक रफ्तार से यहां पर इसने खींचा है इसको, तो ये कुछ इस अकॉर्डिंग यहां पर आ गया, तो रफ्तार जो थी खींचने की वो यहाँ से फुट से इसने इसको खींचा आगे की ओर, तो ये इस तरफ को आ गया। तो जो रफ्तार आपको दी हुई है वो 1.5 मीटर पर सेकंड गिवन है। तो इसका मतलब अगर मैं इसको मान लूं कि अभी इसका डिस्टेंस x है, अभी इसका डिस्टेंस x है और जो ये डिस्टेंस होगा इसके लेडर के टॉप का और हाउस, मतलब हाउस नहीं या ग्राउंड कह लीजिए, ग्राउंड का बॉटम का, तो ये मैंने मान लिया डिस्टेंस y, तो ये x हो गया, ये y हो गया। अब अगर हम बात करें 1.5 मीटर पर सेकंड की, तो जो बदलाव हुआ है, जो चेंज हुआ है, वो क्या चेंज हुआ है, ये चेंज हुआ है। ये अभी मैंने अगर माना x है, तो जो चेंज हुआ है मतलब x change हुआ है, वो आपको चेंज गिवन है। अब वो चेंज कैसा गिवन है, 1.5 मीटर पर सेकेंड, मतलब ये टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज हुआ है x। तो अगर मैं यहाँ कहूं तो गिवन पार्ट जो आपको है वो dx by dt given है 1.5 मीटर पर सेकेंड, यही है। अब अल्फा जो है, how fast is the angle between the ladder and the ground is changing, कि ये जो एंगल है ये कितनी तेजी से बदला, ये कम या ज्यादा हुआ होगा, पहले कुछ और था, then फिर कुछ टाइम बाद वो कुछ कम हुआ होगा या ज्यादा हुआ होगा, ये अभी हम नहीं कैलकुलेट कर रहे। लेकिन यहाँ पर जो इसके एंगल में जो चेंज आया वो हमें फाइंड आउट करना है। इसका मतलब हमें जो फाइंड आउट करना है वो d alpha by d t find out करना है। यही आपको ये लाइन बता रही है, how fast is the angle alpha between the ladder and the ground is changing. जब जो फुट ऑफ द लेडर हो गया, क्या हो गया foot of the ladder, foot of the ladder आपका हो गया 12 metre away from the wall. तो ये तब कितना हो गया, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आपको कितना मिल गया, 12 मीटर। अगर आप समझ पा रहे हैं इसको, when the foot of the ladder is 12 metre away from the house, जो लेडर का जो फुट है वो इतना, इतना दूर चला गया, कहाँ से, हाउस के, हाउस से मतलब, अ, सॉरी इसके यहाँ से। तो ये मेरे को गिवन है यहाँ पर x is equals to 12 metre. जब ये चेंज हुआ, अभी हम चेंज की बात नहीं कर रहे, अभी पहले जो माना कि पहले लीन हो रखी है एक हाउस पर एंड उसके लिए हमने मान, अ, मान लिया कि y है, ये x है, एंड उसके बाद जब हमने उसको इस तरफ को खींचा, इतनी तेजी से खींचा कि जो चेंज हमें मिला x में वो है 1.5 मीटर पर सेकेंड, तो उस केस में अल्फा चेंज हुआ, अल्फा में फाइंड आउट करना है, तो उस केस में जो x क्या हो गया, उस केस में 12 मीटर हो गया। तो एक तो आपको x चेंज भी गिवन है, 1 पॉइंट मीटर पर सेकेंड की स्पीड से ये खींचा गया है, तो जो बदलाव हुआ है वो इस रफ्तार से हुआ है। एंड सेकेंड आपको जो गिवन है तब उस केस में x क्या हो गया, 12 मीटर हो गया। तो इस, अ, सिर्फ क्वेश्चन को समझाने में ही काफी टाइम मैंने, अ, ले लिया। तो अभी लेट कर लेते हैं, let y be the distance of the top of the ladder from the ground, तो ये हमने मान लिया y है, and let x be the distance of the bottom of the ladder from the base of the wall.
एट टाइम टी। तो ये हमने मान लिया x है और टाइम टी के रिस्पेक्ट में ये चीज बदलाव हुआ। बदलाव कहाँ हो रहा है? यहाँ पर। अब चेंज तो वैसे यहाँ पर भी हुआ, y में भी हुआ, लेकिन अभी हमें जो फाइंड आउट करना है वो ग्राउंड और लेडर के रिस्पेक्ट में फाइंड आउट करना है, क्योंकि लेडर हमारा जो एंगल बना रही है ग्राउंड से, वहां का चेंज आपको गिवन है। तो वो चेंज क्या है, 1.5 मीटर पर सेकंड की तेजी से ये पुल किया गया है और यहां पर का चेंज आपको नहीं बताया, तो हम इसलिए यहां पर नहीं कंसिडर कर रहे हैं चीजें, यहां पर हम नहीं बोल रहे हैं कि वो चीज क्या है। लेकिन जो चेंज हुआ वो हमें पता चल गया कि वो 12 मीटर तक जब पहुंच गया तो किस तेजी से खींचा गया था, 1.5 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। अब अगर आप देखेंगे तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये एक राइट ट्रायंगल है। राइट ट्रायंगल के केस में हम पाइथागोरस थ्योरम भी अप्लाई कर सकते हैं, ताकि पहले जो सिचुएशन थी, पहली सिचुएशन क्या है, 13 metre and x and y, तो पाइथागोरस थ्योरम से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। और फिर बाद में भी जब लीन हमने थोड़ा सा आगे की ओर खींचा तो उस केस में भी वो हमारा राइट ट्रायंगल ही है। तो अभी हमें जो d alpha by d t find out करना है वो एंगल फाइंड आउट करना है। एंगल के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, हमारे पास कुछ ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलाज होते हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं किसी एंगल वगैरह को फाइंड आउट करने के लिए। तो इसलिए राइट ट्रायंगल भी है। तो राइट ट्रायंगल कहता है कि मेरे पास ये एक परपेंडिकुलर है, मान लीजिए ये बेस है और ये हाइपोटेन्यूज है, तो उस केस में हम इसको कंसिडर कर सकते हैं sine, cos, tan, sec, cosec, इन सब के लिए। तो अभी किसको कंसिडर करें, साइन ले, टैन ले, मतलब अगर मेरे को अल्फा फाइंड आउट करना है, मतलब अगर मेरे को इसका एंगल फाइंड आउट करना है तो मुझे ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस की यूज करना होगा। ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन से ही मुझे एंगल मिलेगा, वरना फिर मैं इस एंगल को फाइंड आउट नहीं कर सकती। तो इसलिए यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में मैंने यहाँ पर साइन अल्फा यूज किया है, आप चाहें तो कोसेक यूज कर सकते हैं, टैन यूज कर सकते हैं या फिर कॉस यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको आइडिया होना चाहिए कि उनके लिए राइट ट्रायंगल के लिए क्या केसेस बनते हैं। जैसे साइन अल्फा होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज और कॉस अल्फा होगा इसी केस में बेस बाय हाइपोटेन्यूज। तो मैंने साइन अल्फा कंसिडर किया है, तो साइन अल्फा के केस में P by H, P क्या है यहाँ पे मैंने बताया परपेंडिकुलर मैंने माना है y, ये जो वॉल है ये मेरा परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है, ये मैंने मान लिया कि ये बेस है और ये मेरा हो गया हाइपोटेन्यूज। तो इस केस में पहले जो ट्रायंगल था, जो पहले ट्रायंगल बन रहा है, अभी तो हम चेंज की बात नहीं करेंगे क्योंकि चेंज डिफरेंशिएट होकर ही मिलता है, वो तभी बनेगा। अभी जो चेंज नहीं है तो पहले हमें डिफरेंशिएट करना देखना होगा कि हम इसको d alpha by d t कैसे बनाएं। तो इसके लिए हमने साइन अल्फा लिया, साइन अल्फा को पी बाय एच लिखा, वाई बाय थर्टीन मैं लिख सकती हूँ, वाई मतलब कि perpendicular by base, sorry hypotenuse, तो वाई बाय थर्टीन यहाँ हो जाएगा। इसके बाद अब डिफरेंशिएट कर लेते हैं इसको with respect to time t.
क्योंकि d alpha by d t हमें फाइंड आउट करना है कि कितनी तेजी से एंगल चेंज हुआ होगा, तो इस केस में हमें इसको डिफरेंशिएट करना होगा। एंड मैंने आपको ये बता दिया कि हम क्यों अल्फा के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन यूज कर रहे हैं। तो डिफरेंशिएट करते हैं, साइन अल्फा की जो वैल्यू होती है डिफरेंशिएट होके हमें मिलती है कॉस अल्फा। तो अभी मैं पहले यहाँ पे दिखा रही हूँ डिफरेंशिएट होके, यहाँ पर अगर आप देखेंगे टी के रिस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएट करें, मतलब एक अलग वेरिएबल, तो थर्ड वेरिएबल का यूज करेंगे तो यहाँ पर क्या यूज होगा, चेन रूल। तो sine alpha by d alpha into में d alpha by d t is equals to one by thirteen as it is scalar यहाँ पे बिहेव करेगा, तो d y by d t हम लिख लेंगे। देन डिफरेंशिएट करते हैं अगर हम इसको, तो हमें मिला कॉस अल्फा इंटू में d alpha by d t is equals to one by thirteen into d y by d t. यहाँ पर मैंने आपको शो किया हुआ है कि साइन थीटा की वैल्यू डिफरेंशिएट होके कॉस थीटा हो जाती है, तो इसलिए अल्फा के टर्म में एंगल गिवन है तो इसलिए मैंने कॉस अल्फा लिख दिया। थीटा मतलब कोई भी एंगल जिसको हम मान रहे हैं, मतलब कि एक एंगल का नाम थीटा हो सकता है, अल्फा हो सकता है, बीटा हो सकता है, कोई भी हो सकता है, लेकिन आपको क्वेश्चन में गिवन था अल्फा तो इसलिए मैंने अल्फा यूज किया है। तो अल्फा हमें मिला, इसके बाद कॉस अल्फा की वैल्यू इस केस में क्या होगी, अगर आप देखेंगे मैंने आपको बताया अभी कि साइन के लिए कुछ फंक्शंस हो, साइन के लिए राइट ट्रायंगल के लिए कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, कॉस के लिए होती है, हर एक ट्रिग्नोमेट्रिक के लिए अलग अलग होती है। तो कॉस के लिए होती है बेस बाय हाइपोटेनस, तो बेस क्या है यहाँ पे, एक्स इज अ बेस और यहाँ हाइपोटेनस है हमारी 13। तो इस केस में हम इसको लिख सकते हैं cos theta is equals to base by hypotenuse, तो ये हो जाएगा एक्स बाय थर्टीन की वैल्यू और एक्स बाय थर्टीन। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो डिफ्रेंशिएट होने के बाद ही, डिफ्रेंशिएट होने के बाद ही मतलब हमें चेंज मिलना शुरू हो गया, चेंज हमें मिल गया है, ये एक तरह से चेंज की ही इक्वेशन है। तो हम यहाँ पर जब x की वैल्यू 12 मीटर हो गई, ये हम पुट कर सकते हैं क्योंकि अब चेंज फाइंड आउट कर सकते हैं हम, तो इसलिए x की जगह पर मैं पुट कर सकती हूँ 12 जो कि हमें गिवन है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा 12 बाई थर्टीन इंटू में d alpha by d t is equals to one by thirteen into d y by d t. अब सॉल्व कर लेंगे इनको, तो सॉल्व किया मैंने तो मुझे मिला d alpha by d t, thirteen thirty cancel हो गया एंड 12 में राइट हैंड साइड ले गई, तो ये इस अकॉर्डिंग लिखा जा सकता है। अभी भी d alpha by d t जो हमें फाइंड आउट करना है वो आया नहीं है, क्योंकि d y by d t की जगह हमें पुट करना है। मतलब कि जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में क्वेश्चन में ही कि जब हमने सीढ़ियों को इस तरफ को खींचा तो चेंज जो यहां आया वो चेंज यहां भी आया होगा, वो चेंज यहां भी आया होगा। तो यहां पर ये इक्वेशन कह रही है कि हमें वो चेंज भी पता करना होगा, तभी हम d alpha by d t find out कर सकते हैं। तो d y by d t आप कैसे निकालें, मतलब कि जो ये हाउस का चेंज है, जिस वजह से पहले ये सीढ़ियां यहां थी तो चेंज कुछ इतना आया होगा कि अब सीढ़ियां वहां से नीचे की तरफ हो गई, और मैंने पिक्चर थोड़ा अच्छे से नहीं क्लियरली बताया हुआ है कि ये सीढ़ियाँ इस तरफ थी तो ये चेंज कुछ, तो ये चेंज कुछ इस तरीके से आया होगा कि हमारा अब जो सीढ़ियों का लेंथ है वो हाउस के ग्राउंड, ग्राउंड से वो कम हो गया होगा। तो वही चेंज, वो चेंज कितना है वो हमें फाइंड आउट करना है, तभी हम d alpha by D T find out कर सकते हैं। तो इसके लिए, इसके लिए हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे। पाइथागोरस थ्योरम जो हमें कहती है कि 13 मीटर वाई एंड एक्स, अगर मैं इन तीनों को, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम कहता है जो हमारा हाइपोटेनियस है अगर आप उसका स्क्वायर करेंगे वो इक्वल होगा परपेंडिकुलर प्लस बेस के स्क्वायर के। तो यही मैं यहाँ पे अप्लाई करने वाली हूँ ताकि d y by d t find out कर सके। तो इसलिए we know that by Pythagoras theorem मैंने h square plus b square दो तर, दो तरफ क्यों लिखा है, ये चीज मैं आपको बताती हूँ अभी। पहले मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया तो डिफ्रेंशिएट करके मुझे मिला टाइम के रिस्पेक्ट में 13 स्क्वायर हो गया जीरो, एक्स स्क्वायर होगा, थर्ड वेरिएबल है तो चेन रूल यूज होगा तो ये टू एक्स हो जाएगा, ये d x by d t रहेगा, प्लस ये टू वाई हो जाएगा, ये d y by d t रहेगा। तो इस केस में अब टू एक्स की वैल्यू चाहिए हमें सॉल्व करने के लिए और टू वाई की वैल्यू चाहिए। तो एक्स की वैल्यू तो हमें गिवन है क्योंकि चेंज अब हो गया है तो हम 12 पुट कर सकते हैं यहाँ पर, और d x by d t की भी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा d x by d t की वैल्यू पुट की मैंने और देन एक्स की वैल्यू पुट करी तो ये हो जाएगा सॉल्व करके two into twelve into one point five plus two into five into d y by d t. अब ये वाई की वैल्यू कहाँ से 5 आ गई, ये मैंने यहाँ पर से फाइंड आउट की है कि हम यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम की वैल्यूज को सॉल्व भी कर सकते हैं। जब x की वैल्यू 12 हो गई, जब मेरी x की वैल्यू 12 हो गई तो इसका स्क्वायर किया एंड हाइपोटेन्यूज तो मेरा 13 ही है, 13 ही है लेंथ है सीढ़ियों की, वो तो चेंज नहीं हो रहा है। तो जब 12 हो गया तो y की वैल्यू तब क्या आ रही होगी, ये हम फाइंड आउट कर सकते हैं यहाँ से। जब मेरी x की वैल्यू 12 हो गई, मतलब कि ये जो डिस्टेंस है जब ये 12 हो गया तो मेरी सीढ़ियों की लेंथ तो 13 मीटर ही है, तो इस केस में मेरा y कितना हो गया ये हम फाइंड आउट कर सकते हैं यहाँ पर। तो फाइंड आउट करने के लिए मैंने 12 को पुट कर दिया एंड ये हो जाएगा 169 माइनस 144। सॉल्व किया इसको, इसको राइट हैंड, इसको लेफ्ट हैंड साइड ले गई मैं, y स्क्वायर यहाँ अलोन रहेगा तो 169 माइनस 44, 144 हो जाएगा 25, प्लस माइनस स्क्वायर है यहाँ पे तो रूट में आ जाएगा ये, तो मुझे वैल्यू मिली 5 मीटर। मतलब कि तब मेरी फाइव वाई की लेंथ कितनी हो गई, जो, जो सीढ़ियों ने ग्राउंड के साथ डिस्टेंस रखा वो कितने का रखा, 5 मीटर का रखा। कब, जब इसको इतनी इस तरफ को खींच लिया गया और x की वैल्यू 12 मीटर हो गई, तो इस केस में हमारे y की वैल्यू हो गई 5 मीटर। अब आप नेगेटिव वैल्यू नहीं कंसिडर करेंगे क्योंकि नेगेटिव नहीं हो सकती कोई भी लेंथ, तो इस केस में ये पॉजिटिव हो गया। एंड ऐसे ही मैंने y की वैल्यू यहाँ पुट कर दी, इसलिए तो इस इक्वेशन में y की वैल्यू यहाँ पुट हो गई। पुट करने के बाद सॉल्व कर लेंगे तो मेरा dy by D T आ गया। dy by D T कितना आया, माइनस का थर्टी सिक्स बाई टेन। तो अब हमारी जो पहली इक्वेशन थी जिसके लिए हम फाइंड आउट कर रहे थे D alpha by D T जो हमें फाइंड आउट करना है वो आ जाएगा, क्योंकि D Y by D T हमें मिल गया। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो D Y by D T की जगह पुट कर लूंगी माइनस थर्टी सिक्स बाई टेन, इसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं, मैंने फ्रैक्शन में ही रखा है। सॉल्व किया तो बाई ट्वेल्व में था, तो सॉल्व करके हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री। अब ये माइनस में आया है, माइनस मतलब अगर आप देखेंगे पिक्चर में तो जैसे ही हम किसी, किसी को, किसी भी सीढ़ी को जैसे हम नीचे लेकर आए तो उसका एंगल क्या हुआ होगा, कमी आई होगी उसके एंगल में। तो वो जो चेंज है, जो कमी आई है, जो बदलाव हुआ है एंगल में, वो कम है, तो वो चेंज हमारा नेगेटिव में रहेगा। और ये जो यूनिट है ये हमारे एंगल की यूनिट है रेडियंस, तो एंगल है मेरा अल्फा, तो इसलिए हम रेडियंस लिखेंगे, और टाइम मेरा पर सेकंड है, इसी की रिस्पेक्ट में ये चेंज हुआ है तो हम पर सेकंड यहाँ लिख लेंगे। तो फाइनल आंसर हो जाएगा alpha is decreasing at the rate of 0.3 radians per second, या डिक्रीजिंग में क्यों लिख रही हूँ क्योंकि नेगेटिव में मेरी वैल्यू आई है। तो ऐसे आपने सॉल्व करना है बाकी क्वेश्चंस को भी। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, हमारी आगे आने वाली वीडियोस में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें, और दोस्तों अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो हमें कमेंट करें। Thank you.